साथियों, Bihar STET latest news, आज की बड़ी खबर, आज यानी 18 मई की खबर को हम लोग चलते हैं न्यूज़पेपर के माध्यम से देखते हैं। तो देखिए, आज की मुख्य खबर है, मुखिया से वापस लिए जाएंगे शिक्षक अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र। देखिएगा, जो ट्विटर कैंपेन और विभिन्न प्रकार के माध्यमों से जो हम लोगों ने एक स्टार्ट किया था दबाव बनाने का सरकार पर, उसका कहीं ना कहीं असर अब सरकार पर दिखने लगा है। और आपको पता है कि जो 2015 में बहाली हुई थी तो उसमें मुख्य जो थे मुखिया, जिला परिषद, ये सब जो लोग शामिल थे ना, वो लोग बड़ी धांधली उस समय किए थे, कागजात भी सही ढंग से वो नहीं दे पाए थे, और जिसके कारण यह बड़ी पेचीदा फंसा, जिसके कारण कह सकते हैं कि हमारे जो शिक्षा विभाग था उन्होंने एक नोटिस भी जारी किया कि सभी लोग अपना डॉक्यूमेंट्स जारी कर दे, अन्यथा आप लोगों पर एक मुकदमा दायर की जाएगी और आपको जितने भी दिन आपने नौकरी किया है उस सब वेतन देना पड़ेगा आपको। तो मैं आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं असर तो होती है। चौरानवे हज़ार जो वैकेंसी है, अब उनकी बहाली तो शुरू होगी Blind federation Case के बाद। उसके बाद आपको पता है कि उसके बाद जो ये तीस हज़ार वाला जो बहाली था वो पूरा होगा और फिर STET 2019 यानी सब बहाली होगा, एकदम निश्चिंत रहिए ना, सबका बहाली होगा, एक भी आदमी नहीं छूट पाएंगे, ठीक है। और देखिए, सरकार कहीं ना कहीं इस पर जागरूक है, आप लोग एकजुटता को दिखाइए। और जहाँ तक सीटेट 2000 देखिएगा, सीटेट जो जनवरी और दिसंबर की बात आप लोग बार बार कर रहे हैं कि दिसंबर वाले जनवरी वाले को चौरानवे हज़ार वाले बहाली में शामिल कर ले जी, ये मुमकिन नहीं है जी, क्योंकि स्पष्ट तौर पे शिक्षा विभाग ने कह दिया है कि उन्हें अब शामिल नहीं किया जाएगा, उन्हें अगले बहाली यानी जैसे ही चौरानवे हज़ार की बहाली होती है, सिक्स फेज खत्म होता है और ये सेवन चरण को जो है Bihar STET जो है उसका नियुक्ति पत्र मिल जाता है, तो उसके बाद अगला वैकेंसी वही आएंगे जो जनवरी दिसंबर वाले सब शामिल हो जाएंगे और उसमें आपको बहुत मौका होगा, जितना कहूँ उससे कम, क्योंकि उसमें डोमिसाइल लगेगा, उसमें कोई बाहरी नहीं आएगा कोई, और ऑनलाइन आवेदन होगा तो उसमें तो एकदम सोने पे सुहागा है, आपको नौकरी मिल ही जाएगी, समझ रहे हैं ना। तो बस इसको होने दीजिए, आराम से इसको करवाना दीजिए, इसमें ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग कोर्ट कचहरी के मामले में जो चले जाते हैं, इस यही स्टे लगाता है, और Blind federation Case वाले तो पगला गए हैं शायद। जब उनको 150 अभ्यर्थी है और एक परसेंट अगर निकालिएगा अभी टोटल चौरानवे हज़ार का, तो उसका आप देख सकते हो उतना पूरेगा भी नहीं, तो जा पास कम है तो उनको तो नौकरी ऐसे भी मिल जाएगी, तो फिर क्यों वो चार परसेंट की बात करें। और यही कारण बन रही है Blind federation Case का, और जिसके कारण ये जो बहाली है वो फंस चुकी है अभी। लेकिन इसको हम लोग को अब चूंकि अब देखिए कोर्ट भी खुल चुका है, ऑनलाइन भी हो चुका है, ऑनलाइन मोड में तो काम कर ही रही है, और यहाँ तक कि शिक्षा विभाग ने एक बेहतरीन न्यूज़ भी दिया आपको। क्या दिया कि अब जो है शिक्षा विभाग ने मेंशनिंग भी करा दिया है, तो अब ऑफकोर्स है कि सुनवाई होगी, और जब सुनवाई होगी तो इतना तो श्योर है कि आप ये केस का फैसला आएगा। जब फैसला आएगा तो अब बहाली में देर भी नहीं लगेगी। लेकिन आइए इसके पहले जो धांधली हुआ करती थी उसके लिए सरकार सचेत है और वह मुखिया से वापस लिए जाएंगे शिक्षक अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र। यानी अब चूंकि चुनाव आने वाले हैं इसलिए सभी प्रमाण पत्र जो है मुखिया जो जमा ले रखे हैं उन सबसे अब लिया जाएगा। देखते हैं न्यूज़पेपर पटना से जो ये प्रभात खबर जो प्रकाशित हुई है उसका जो न्यूज़ है उसको हम लोग देखते हैं। शिक्षा विभाग ने शिक्षक अभ्यर्थियों के कागजात नियोजन समितियों के अध्यक्ष से वापस लेने को कहा है। सभी डीएम को सोमवार को इस बाबत निर्देश जारी किया जारी किया है। ठीक है, अब इसको देखिए थोड़ा सा क्या जारी किया गया है कि नियोजन समितियों के अध्यक्ष मुखिया प्रमुख जिला परिषद, यानी जो जो नियोजन समिति के अध्यक्ष होते थे मुखिया प्रमुख और जिला परिषद अध्यक्ष होते हैं, और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने सभी जिला अधिकारियों को शिक्षकों नियुक्ति से संबंधित कागजातों को सुरक्षित रखने का आदेश दिया है। आदेश में कहा गया है कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद के निर्वाचित सदस्यों का कार्यकाल चूंकि 15 जून को समाप्त हो रहा है और जैसे ही 15 जून को समाप्त हो जाएगा तो ये लोग तो लापरवाह है ना, चूंकि यहाँ पे तो कोई भी शासन व्यवस्था आप जानते हैं कि अच्छी ढंग से चलती नहीं है, एक एक काम के लिए कोर्ट दौड़ना पड़ता है हर चीज़ पर, तो ये इसलिए 15 जून को जब समाप्त हो रहा है इसलिए जिलों से संबंधित ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एवं जिला परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी यथा पंचायत सचिव, प्रखंड विकास पदाधिकारी और उप विकास आयुक्त को जुलाई अगस्त 2019 में प्रारंभ के नियुक्ति की कार्रवाई से संबंधित सभी अभिलेखों का संधारण प्रारंभ की गई और नियुक्ति की कार्रवाई से संबंधित सभी अभिलेखों का संधारण अपने कार्यालय में करना सुनिश्चित करें और पूर्व से नियुक्त शिक्षकों को शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र आदि का संधारण भी नियोजन इकाई के सदस्य सचिव के स्तर पर कराया जाए। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि जब ये लिया जा रहा है तो अब फर्जीवाड़े का जो है वह बिल्कुल नकेल कसी जाएगी और किसी भी प्रकार के धांधली होने की संभावना नहीं है। और पता भी चल जाएगा कि जो भी अभी तक डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए उनका रद्द भी होगा और उनको पैसे भी देना पड़ेगा जितना उन्होंने अभी तक कमाए हैं। समझ रहे हैं ना बात को? तो आप लोग एकजुट हो जाए और जल्द से जल्द बहाली प्रक्रिया को आगे बढ़ाए। सीटेट दिसंबर और जनवरी वाले भी तैयार रहे, उनका भी इसके बाद जरूर उनको लिया जाएगा। ठीक है, तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। और हाँ हाँ जाते जाते एक और बात बता दूं, 106 वाले अभ्यर्थी भी परेशान ना हो, उनका भी उर्दू, संस्कृत और जो विज्ञान का रिजल्ट वो बहुत जल्द प्रकाशित हो जाएंगे। 21 जून के बाद शायद उसकी प्रक्रिया तेज़ी से बढ़ेगी। ओके, और चौरानवे हज़ार बहाली भी अब ब्लाइंड जो है कि federation case उसके बाद बढ़ेगी और उसके बाद आपको न्यूज को D L Ed B Ed सबको मान्यता दे दी गई, तो कोई भी परेशानी नहीं, आराम से अब नौकरी करिएगा आप लोग, निश्चिंत रहिए। अब बहुत जल्द कोविड नाइन्टीन का प्रभाव कम जाए उसके बाद देखिए, नहीं तो आप लोग ट्विटर कैंपेन पर भी हिस्सा लें और सरकार को समय समय पर ज़रूर दबाव बनाने का उस पर प्रयास किया जाए। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।